हेलो गाइस, मैं कुसुम, मेरे यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। आज मैं आपके सामने लेके आई हूँ कुछ एक वाइन्स जो बेहद ही खूबसूरत हैं और इजी टू ग्रो हैं। बड़े आराम से ये लग जाती हैं, ज़्यादा कुछ ये मांगती नहीं हैं। नॉर्मल मिट्टी के अंदर भी आप इसको लगाते हो तो बड़े आसानी से ये चल जाती हैं। ये देखो, मैंने प्लास्टिक की बॉटल के को दो हिस्से में करके और इसके अंदर मैं आपको लगा के आज दिखाऊँगी और बहुत ही आराम से ये चलती हैं। ज़्यादा इसको पानी खाद की ज़रूरत नहीं होती इन बेलों को, क्योंकि इनमें कुदरती पानी होता है। मैं आपको दिखा रही हूँ, ये देखिए, पहली है ये मेरे पास टर्टन वाइन। ये टर्टन वाइन है जो इसके अंदर मैं दिखाती हूँ, जो रूट्स होते हैं ये इसके पत्तों के साथ ही इसके रूट्स निकल जाते हैं और ये बहुत खूबसूरत बेल बनती है। ये देखिए, मैं आपको पास से दिखाती हूँ। इसके अंदर ये देखिए, इसके अंदर ये ना छोटे छोटे रूट्स ऊपर ही निकल जाते हैं और ये इतने आसानी से चलती है ये बेल कि आपको, आपसे कोई मेहनत नहीं मांगती ये। ये देखिए, इसके रूट्स हैं और इसको बिल्कुल आराम से आप इसको सिर्फ मिट्टी में लगा दो और ये इतनी प्यारी बनेगी और लटक के बहुत खूबसूरत लगेगी ये। ये मैं छोटी छोटी कटिंग लेके आई हूँ और ये मैं आपको दिखाती हूँ। ये इस तरीके से आप इसको मिट्टी में लगा दीजिए। ये देखिए, जहाँ जहाँ से आपको दिखता है वहाँ वहाँ से इसको ऐसे मिट्टी में डाल दीजिए और ये बड़े आराम से ये ग्रो हो जाएगी। ये देखो, ये छोटी छोटी जो बेल है यहाँ पे इसकी रूट्स निकली हुई है, इसको आपने मिट्टी में ऐसे डाल देना है और ये आराम से ग्रो होती रहेगी। आप इसको कहीं पे भी, बालकोनी में कहीं पे भी रख दीजिए, ये इजी टू ग्रो है। ये देखिए, मैंने इसको इसमें प्लास्टिक के बॉटल में लगा दिया और आप कहीं पे भी लग रख दीजिए इसको कि जहाँ तेज़ धूप, मतलब इसको धूप की ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती है। आप इसको ऐसी जगह रख दीजिए जहाँ इसको अच्छी रोशनी मिले बस। एक ये है मेरे पास वाइंडरिंग जू। वाइंडरिंग जू में भी ये देखिए कितने प्यारे प्यारे रूट्स, इसके ऊपर ही रूट्स आ जाते हैं। इतनी इजी टू ग्रो है ये, बहुत जल्दी बनती बढ़ती है ये और इसमें पानी की ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती। ये देखिए वांडरिंग जू, और इसमें कलर इतना प्यारा लगता है जो आपके गार्डन को और अलग से कलर देता है ये। आप इसको आराम से बॉटल में ऐसे डाल दीजिए और इसको हल्का फुल्का कभी आपको जब भी इसको टाइम लगता है तभी आप इसको पानी दीजिए। ये देखिए, ये लटक के इतनी खूबसूरत बेल बनती है कि बहुत लंबी, मतलब अच्छी बुशी सी बन जाएगी एकदम। एक ये है, मैं एक और मैं आपके पास साथ पे लेके आई हूँ। ये देखिए, एक ये है स्पाइडर। स्पाइडर के भी देखिए रूट्स ना बहुत जल्दी निकल, नीचे से देखिए कितने प्यारे प्यारे इसमें से रूट्स निकले हुए हैं। यहाँ पे भी दिखाती हूँ आपको, ये देखो एक रूट्स ये निकला हुआ है। आप इसको इतनी इजी तरीके से ये ग्रो होता है और इतना प्यारा बन जाएगा। ये जो मशरूम की डब्बियाँ होती है ना, मैं उसको फेंकती नहीं हूँ, उसमें मैं इस तरीके से प्लांट लगा देती हूँ और किसी को भी ज़रूरत होती है तो मैं उसको दे देती हूँ। आप ऐसी भी कोई भी प्लास्टिक की ज़रूरी नहीं कि गमले के अंदर ही लगाना है, ऐसे प्लास्टिक की बॉटल्स को भी आप यूज़ कर सकते हो। ये वेस्ट होती है, हम इसको फेंक देते हैं, हम इसमें आराम से प्लांट लगा सकते हैं और काफ़ी टाइम तक ये चल जाता है। जब ये हमारा प्लांट चलने लगे, अच्छा ग्रो हो जाए, तब आप इसको शिफ्ट कर दीजिए दूसरे प्लांट के अंदर। ये देखिए बड़ा प्यारा बन गया ये। अब जहाँ मर्जी इसको रख दीजिए, इसे भी ज़्यादा तेज़ धूप की ज़रूरत नहीं होती और कम पानी में भी ये अच्छा सर्वाइव करता है। और एक ये है मेरे पास वाइन, इसको कहते हैं बॉल्विंग जू। बॉल्विंग जू जो होता है ये एक तरीके से बिल्कुल गेंद की तरह पूरे आपके गमले को, आपके पॉट को पूरा ये भर देगा और इतना खूबसूरत लगता है ये। एक तो कलर इसका दो तरीके का होता है, ग्रीन और नीचे से पर्पल सा आता है और इसके अंदर भी छोटे छोटे ये रूट्स निकले रहते हैं। बहुत ही ज़्यादा प्यारा लगता है और पूरा भर देता है आपके गमले को। जब आप इसको कहीं पे भी रखोगे, अपनी वॉल के ऊपर भी रख देते हो तो ये लटक के इतना प्यारा बन जाता है, पूरा बॉल की तरह लग जाएगा ये, पूरा अपने आप इसको कवर हो जाएगा ये। आप देखिए इसमें मैंने सिर्फ चार पाँच ही छोटी छोटी सी टहनियाँ लगाई हैं और अब ये जब ये बढ़ेगा, बड़े बड़ा हो जाएगा, ये बहुत ही प्यारा बन जाएगा। एक ये है मेरे पास, इसको टर्निंग हार्ट कहते हैं। टर्निंग हार्ट जो होता है सर्कुलेंट प्लांट होता है, पर इसकी जो रू जो टहनियाँ होती हैं वो देखिए उसमें ऊपर से ही साथ के साथ ही रूट्स निकलना शुरू हो जाते हैं। पत्तों के साथ ही नीचे से छोटे छोटे रूट्स आपको दिखाई देने लग जाएंगे। इसको भी ऐसे प्लास्टिक की बॉटल के अंदर आराम से डाल के इसको लगा दीजिए। हल्का सा इसमें पानी, बिल्कुल हल्का सा पानी दे दो। वैसे इसको पानी की ज़रूरत नहीं होती क्योंकि ये पहले ही पहले ही सेकुलेंट प्लांट है। तो आप इसको बिल्कुल ऐसे डाल के लगा दीजिए और इसको छोड़ दीजिए बस। इसमें कभी आपको टाइम लगता है पंद्रह दिन में, दस दिन में, तब आप इसमें पानी दीजिएगा। ये पानी की रिक्वायरमेंट इसमें बिल्कुल भी नहीं होती है। ये देखो इसके पत्ते में ऑलरेडी पानी होता है, मैं आपको दिखा रही हूँ ना, ये देखिए इतना पानी होता है, ये ज़्यादा पानी नहीं मांगता है। एक ये है मेरे पास, इसको लिटिल मिसी कहते हैं, लिटिल मिसी जेड वाइन भी के, के नाम से भी इसको जानते हैं। ये जो आपको मैं दिखा रही हूँ बेल, ये इतनी प्यारी बेल है, अगर आप इसको दीवार के साथ खड़ी कर दो बॉटल को, तो ये दीवार के ऊपर भी चलने लग जाएगी, अपने आप ही उसको दीवार को पकड़ना शुरू कर देगी।
ये बहुत जल्दी फैलती है, बड़ी प्यारी बेल बनती है। जो इसका मदर प्लांट है वो भी मैं आपको दिखाऊंगी। बस इसकी मैंने दो चार टहनियाँ तोड़ी और इसकी नीचे की डंडियों, पत्तियाँ हटा के और मैंने इसको ऐसे बॉटल के अंदर लगा दिया। ये देखिए कितना प्यारा ये आपकी बेल बन जाती है। मैंने ये जो प्लांट आपको दिखाए हैं ये इजी टू ग्रो है, बड़ी प्यारी प्यारी वाइन है ये, बहुत ही कम मेंटेनेंस मांगती है आपसे, मतलब बगैर खाद पानी के भी ये आराम से सर्वाइव हो जाती है। ये देखिए छोटी छोटी बॉटल्स में भी आप इसको बड़े आराम से चला सकते हो। ज़्यादा जगह की भी ये ज़रूरत नहीं लगती इनको रखने में। आप कोई भी घर के किसी भी छोटे से कोने में भी इसको रख दीजिए, बहुत खूबसूरत। ये देखिए इन सभी बेलों के अंदर पानी होता है। ये देखिए मैं आपको तोड़ के इनके पत्तों के डंडियों को दिखा रही हूँ, जिसमें से पता चलेगा आपको कि इनकी जो डंडियाँ होती हैं बेलों की, उनमें पानी होता है, तो इसलिए इनको पानी की ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती। ये देखिए, और ये स्पाइडर है, जो स्पाइडर में तो वैसे ही रूट्स निकल जाते हैं, तो इसको तो ज़रूरत ही नहीं है। एक ये बेल है, इसमें भी पानी होता है, ये सेकुलेंट है, तो इन सभी बेलों के अंदर जो है पानी की रिक्वायरमेंट बहुत कम होती है। ये आप आराम से ग्रो कर सकते हो। देखिए इसी को मैंने बॉटल के अंदर लगा रखा है और ये देखो मेरा प्लांट जो है आ, क्या कहते हैं, बॉल्विंग ज़ू का कितना अच्छा बना हुआ है। और एक ये देखिए लिटिल मिसी कितना प्यारा है, ये मैंने दीवार के साथ लगा रखा है, ये दीवार को पकड़ के चढ़ रहा है स्पाइडर का। ये मेरा प्लांट, ये मैंने छोटी छोटी बॉटल्स में ग्रो कर रखा है, बहुत खूबसूरत लगता है ये। ये मेरा वॉन्डरिंग जू का है, कितना प्यारा बना हुआ है, छोटी सी बॉटल में है। इसमें मैं एक एक हफ्ते बाद पानी देती हूँ, बड़ा आराम से चलता है। टर्टन वाइन, ये देखिए ये अपने आप ही इस तरह लटक के बहुत ही खूबसूरत बन जाएगी। ये मेरा मदर प्लांट है, ये देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ, training hard, little Missy, jade vine भी कहते हैं इसको, वांडरिंग जू। ये देखिए वांडरिंग जू के पर मेरे पास दो कलर हैं। ये मैं वीडियो बना रही थी और ये छोटी सी मधुमक्खी फूल के ऊपर, ये देखिए कितने प्यार से बैठी हुई है और बहुत ही प्यारी लग रही है। ये मेरे स्पाइडर का प्लांट है, इसी में से मैंने ये देखिए यहाँ ये जो नीचे लटक जाते हैं ना, इसी के अंदर से मैंने दो तीन कटिंग ले ली है और इसी को ग्रो कर देंगे क्योंकि इसमें बहुत जल्दी रूट्स निकल जाते हैं। ये मेरा मदर प्लांट है।
देखिए, इन प्लास्टिक की जो बॉटल्स को मैंने दिखाया था, इनको आप ऐसे कील पे भी टांग सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि इसके लिए हैंगिंग की ज़रूरत पड़ेगी। अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक एंड शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मुझे और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि मैंने आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। प्लीज़ मुझे मोटिवेट कीजिए। आप देखिए इस तरीके से ड्रेनेज होल ज़रूर कीजिएगा इन प्लास्टिक की बॉटल्स में। आप ये इस तरीके से दीवार पे भी लगा सकते हो। बहुत ही प्यारा लगता है ये। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।